सनातन धर्म में धूमधान से गणेश उत्सो यानि गणेश चतुर्थी मनाने की परंपरा सदियों से चलिया रही है इसका खास महत्व भी है इस दोरान गणेश चतुर्थी के दिन भक्त बपा को अपने घर लाते हैं और अगले दस दिनों तक बपा की भक्ती में लीन रहते हैं हारांके कुछ साधक धाई दिनों में ही बपा की विदाई कर देते हैं लेकिन ज़्यादातर साधक दस दिनों तक उनकी पूझा अर्चना करने के बाद अनंत चतुर्थी के दिन विसर्जन करते हैं अब आपके दिमाग में एक सवाल आया होगा कि आखिर बपा की पूझा दस दिनों तक क्यों की जाती है अगर इसका जवाब आपको नहीं मिल पा रहा है तो चलिए हम आपको इस सवाल का जवाब देते हैं दरसल सभी देवी देवताओं में गणपती बपा को उच स्थान मिला हुआ है इसी वजह से किसी भी भगवान की पूझा से पहले गणेश जी की पूझा उपासना की जाती है धार्मिक मानेताओं के अनुसार यदि साधक नियमित रूप से बपा की पूझा करता है तो उसके घर पडिवार में हमेशा सकारात्मक्ता बनी रहती है इसके अलावा धन की देवी माता लक्ष्मी की भी विशेश क्रिपा प्राप्त होती है बपा की उपासना करने के लिए गणेश चतुर्थी के त्योहार को शुब माना जाता है पोराणिक कता के मुताबिक भगवान गणेश ने वेद व्यास जी से महाभारत ग्रंथ लिखने का आग्रह किया था जिसके बाद उन्होंने बिना रुके 10 दिनों तक महाभारत ग्रंथ लिखा था 10 दिन तक गणेश जी ने न तो कुछ खाया था और नहीं अपनी जगह से हिले थे ऐसे में इस दोरान भगवान गणेश के शरीर पर धूल मिट्टी जमा हो गई थी उनके कपड़े भी गंदे हो गए थे 10 दिन अनंत चतुरदशी तिथी पर गणेश जी ने महाभारत लिखकर पूरा किया पूरी महाभारत लिखने के बाद गणेश जी ने 10 दिन नदी में स्नान किया था इसी के बाद गणेश उत्सो का पर्व 10 दिनों तक मनाया जाता है और दसवे दिन अनंत चतुरदशी के दिन बप्पा की मूर्ती का विसरजन किया जाता है माननिता है कि इन दस दिनों के दोरान भग्मान गणेश हर साल प्रित्वी पर भ्रमन करने के लिए आते हैं इसी वजह से इस समय अपने घर में बप्पा की मूर्ती को लाना और उनकी विधि पूर्वक पूजा करना शुब माना जाता है भाद्रपद की चतुरदशी तिथी के दिन हर साल गणेश चतुरदशी का पर्व मनाया जाता है जिसका समापन अनंत चतुरदशी के दिन होता है व्यदिक पंचांग के मुताबिक इस बार गणेश चतुर्थी का तेवहार 7 सितंबर को मनाया गया और अब मुर्ती का विसरजन यानि अनंत चतुरदशी का तेवहार 17 सितंबर को मनाया जाएगा इस तेवहार का समापन दोप पहर एक बच कर 33 मिनिट पर होगा